रिसेंटली इंडिया में for the very first time national creators award organise करा गया, जिसके अंदर हमारे honourable prime minister Shri Narendra Modi सभी क्रिएटर्स को अवार्ड देने वाले थे। इस award show के अंदर 20 कैटेगरीज थी, जैसे कि फिटनेस, एजुकेशन एंड इवन इसके अंदर गेमिंग कैटेगरी को भी इंक्लूड करा गया था। ये हम सभी के लिए बहुत प्राउड मोमेंट है कि अब फाइनली इंडिया के अंदर गेमिंग को भी रिकॉग्निशन मिलना चालू हो गया है। So back to the topic, gaming category से टोटल नाइन क्रिएटर्स को नॉमिनेट करा गया, जैसे कि Mortal, Scout, Zaya, Nischay, Techno Gamers, Total Gaming, Dynamo, Anshu Bisht और यस स्मार्टी पाई। इन नाइन क्रिएटर्स में से सिर्फ एक क्रिएटर थे जिनको best creator in gaming category का अवार्ड मिला एंड वो थे Nischay मलान, जिनकी gaming channel live insaan पर करंटली 11.6 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं। ये award show खत्म होने के बाद जब सभी इंस्टाग्राम पेजेस ने Nischay मलान को कॉन्ग्रेचुलेट करते हुए अपनी पोस्ट डाली, तब मैं उन पोस्ट के कमेंट्स रीड करने लग गया एंड वहां पर लोग दो ग्रुप्स में डिवाइडेड थे। पहला ग्रुप जो ये कह रहा था कि Nischay इस अवार्ड को डिजर्व करते हैं एंड दूसरा ग्रुप जो ये कह रहा था कि Nischay was not deserving for this award. और ये सभी कमेंट्स पढ़ने के बाद मैं भी एक पल को सोच में पड़ गया कि क्या सच में Nischay इस अवार्ड के लिए एक डिजर्विंग विनर था या फिर नहीं, या फिर कोई और क्रिएटर था जो कि इस अवार्ड का असली हकदार था। डिस्क्लेमर, इस वीडियो के अंदर मैं जो कुछ भी बोलने वाला हूँ वो सब मेरा खुद का पर्सनल ओपिनियन है एंड तुम लोगों का ओपिनियन में वेरी कर सकता है, तो अपने ओपिनियन मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मैं उनको जरूर से रीड करना पसंद करूंगा। हम लोग Nischay के ऊपर तो बाद में आएंगे, पर पहले बात कर लेते हैं इस अवार्ड के नॉमिनीज के बारे में। पूरे इंडिया में से टोटल नाइन क्रिएटर्स नॉमिनेट हुए, जो कि थे Mortal, Scout, Zaya, Nischay, Total Gaming, Dynamo, Anshu Bisht और ये स्मार्टी पाई। जाया और टेक्नो को तो चलो मैं कुछ नहीं कहूंगा क्योंकि वो दोनों डिजर्व करते भी हैं इस award show में नॉमिनेट होना, but Mortal, Scout, Total Gaming, like seriously भाई, अगर कोई इंसान सिर्फ पबजी या फिर माइनक्राफ्ट या फिर फ्री फायर स्ट्रीम करता है अपने चैनल पर तो तुम उसे गेमर नहीं कह सकते, उसे तुम प्लेयर कहोगे उस पर्टिकुलर गेम का। इसलिए हम लोग ई स्पोर्ट्स के आगे हमेशा प्लेयर लगाते हैं, ना कि गेमर, क्योंकि वो एक प्रोफेशनल प्लेयर है उस पर्टिकुलर गेम का। भाई मॉर्टल तो लिटरली एल्डन रिंग भी मेंबर्स ओनली करके स्ट्रीम करता है। और जहां तक बात रही टोटल गेमिंग की, अंशु बिस्ट या फिर ये स्मार्टी पाई की, भाई ये तीनों भी सिर्फ एक प्लेयर हैं, ये लोग कोई गेमर्स नहीं है, ये लोग भी सिर्फ एक पर्टिकुलर गेम खेलते हैं। रिसेंटली मेरे एक दोस्त ने एक नया गेम डेवलप करा है जिसका नाम है Shooting Games Counter Strike. ये एक मेड इन इंडिया बंदूक गेम है जहां पर आप बनोगे बंदूक वाला एंड मारोगे अपने सामने वाले एनिमीज को। क्योंकि ये गेम अभी भी अंडर डेवलपमेंट में है तो इसके अंदर आपको थोड़े ग्राफिक्स अच्छे देखने को नहीं मिलेंगे, पर इसका गेम प्ले बहुत ज्यादा अच्छा है। इस गेम को मैंने थोड़े टाइम से खेलना चालू करा है एंड इसके अंदर मेरे को काफी सही चीजें लगी कुछ, जैसे कि इस गेम के अंदर हमें रिकॉइल देखने को मिलता है, मतलब यार मिलियन वाली जो गेम है उसके अंदर हमें रिकॉइल देखने को नहीं मिलता, इसके अंदर देखने को मिलता है। बाकी गेम के अंदर मैच मेकिंग बहुत ज्यादा फास्ट है, आपको बिल्कुल भी वेट नहीं करना पड़ेगा। गेम के अंदर आपको डिफरेंट गन्स देखने को मिलती हैं एंड आप उन गन्स को अपग्रेड भी कर सकते हो। अगर आप गेम के अंदर एड्स देखोगे तो आपको कॉइन्स मिलेंगे और जेम्स मिलेंगे, वो भी फ्री में, जिससे आप लोग अपनी गन को और ज्यादा अपग्रेड कर पाओगे।
एंड आपको गेम प्ले का एक्सपीरियंस और ज्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ी बात कि इस गेम का गेम प्ले स्मूथ है। अब ये गेम मेरे एक दोस्त ने बनाया है, तो मैं चाहता हूँ तुम लोग इस गेम को थोड़ा सा खेलो, थोड़ा सा रिव्यूज दो इसको, ताकि वो इस गेम को और डेवलप कर पाए और अच्छा बना पाए। प्ले स्टोर पर अभी इसकी करंटली रेटिंग है 3.8 आउट ऑफ 5, जो कि एक नए गेम के लिए बहुत अच्छी रेटिंग है। तो सोच कर रहे हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके इस गेम को डाउनलोड करो और खेलना स्टार्ट करो। खैर अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Nischay के ऊपर। तो जैसा कि बहुत लोगों का कहना है कि Nischay इस अवार्ड को डिजर्व नहीं करता एंड असली डिजर्विंग विनर तो बीस्ट बॉय शुभ है। और मैं इस बात से एग्री भी करूंगा क्योंकि उस बंदे ने जितना इंडियन गेमिंग कम्युनिटी के लिए करा है उतना शायद कोई और नहीं कर सकता। भाई ने लिटरली अपने चैनल पर हर एक गेम खेला, चाहे व्यूज आए ना आए, उसने तब भी खेला क्योंकि उसे मजा आ रहा था and that's what a true gamer is. But अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूं तो मुझे लगता है कि Nischay इस अवार्ड के लिए एक डिजर्विंग विनर है। उसको ऐसा कह देना कि तू तो डिजर्विंग विनर है ही नहीं, तू इस अवार्ड को डिजर्व ही नहीं करता, ये कहना गलत होगा। अगर तुम लोग Nischay को बहुत टाइम से देखते आ रहे हो तो तुम्हें पता होगा कि Nischay ने अपने gaming channel live insaan पर बहुत पहले से ही ये पुराने गेम्स जैसे कि माइनक्राफ्ट, फ्री फायर ये बहुत पहले ही स्ट्रीम करना बंद कर दिया था। उन्होंने अपना कंटेंट हॉरर गेम्स की तरफ ज्यादा शिफ्ट कर दिया था एंड अपने चैनल पर काफी फेमस हॉरर टाइटल्स खेले हैं जैसे कि फैजोफोबिया, आउटलास्ट और मेडिसिन। इनफैक्ट ऐसे भी हॉरर गेम्स खेले हैं जिन्हें इंडिया में आज तक किसी ने स्ट्रीम भी नहीं करा। और लोगों का ये भी कहना है कि Nischay अपने चैनल पर डिफरेंट गेम्स नहीं खेलते, तो ऐसी बात नहीं है। उन्होंने अपने चैनल पर रेसिडेंट इविल खेली है, आउटलास्ट खेली है, हिटमैन खेली है, स्पाइडरमैन 2 भी खेली है एंड अब वो रिसेंटली पैलवर्ल्ड बहुत ज्यादा स्ट्रीम कर रहे हैं अपने चैनल पर। तो ऐसी बात नहीं है Nischay ने कभी डिफरेंट गेम्स ट्राई नहीं करे। एटलीस्ट इन सबको देखे तो Nischay is hundred x better than them. And मैं तुम सबके इमोशंस समझ सकता हूँ। बीस्ट बॉय शिव को हम बहुत सालों से देखते आ रहे हैं, उस बंदे ने बहुत कुछ करा है इंडियन गेमिंग कम्युनिटी के लिए। एक ना एक दिन बीबीएस को भी रिकॉग्निशन मिलेगी। और मुझे एक बात बताओ, अगर बीबीएस इस award show के अंदर नॉमिनेट नहीं हुए तो इसके अंदर Nischay की क्या गलती? इसमें उसको हिट देने का कोई फायदा नहीं है। इसमें किसी को ऐसा कह देना कि तू इस award show को डिजर्व नहीं करता, ये सब पॉइंटलेस है। अगर हिट देना ही है तो उसको दो जिसने इस award show के क्रिएटर्स को नॉमिनेट करा है। वैसे भी किसी को हेट देने का कोई फायदा नहीं है। बीबीएस तो सामने से आके नहीं रो रहे ना यार कि मुझे अवार्ड नहीं मिला, मुझे अवार्ड दो, तो तुम क्यों रो रहे हो? जिसको अवार्ड नहीं मिला वो इतनी कदर नहीं करता तो तुम क्यों इतनी कदर कर रहे हो? जाके अपना काम करो ना। और अगर बीबीएस को किसी award show में नहीं बुलाया जा रहा तो इसका एक रीजन वो खुद भी है। अगर हम बाकी क्रिएटर्स को देखें तो अपार्ट फ्रॉम यूट्यूब वो लोग काफी सारे और ब्रांड्स के साथ कोलैब करते हैं, जिस वजह से उनकी रीच भी बढ़ती है एंड काफी सारे लोग उन्हें जानते हैं। शुभम कभी किसी ब्रांड के साथ कोलैब नहीं करते, जिस वजह से ज्यादा लोग उन्हें नहीं जानते। उनका भी रिसेंटली इंस्टा अकाउंट भी सस्पेंड हो गया है, जिस वजह से वो इंस्टा पर भी एक्टिव नहीं है। एंड बिलीव मी, बीबीएस को भी एक ना एक दिन रिकॉग्निशन मिलेगी। एंड Nischay, वैसे तो आप ये वीडियो नहीं देख रहे होगे, बट बाय चांस अगर मेरा लक अच्छा रहा एंड आप ये वीडियो देख रहे हो तो congratulations for this award and you definitely deserve it. ये तो था मेरा ओपिनियन। अब तुम लोग अपने ओपिनियंस मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मैं उन्हें जरूर से रीड करूंगा। एंड I know मैं इस चैनल पे बहुत ज्यादा इनकंसिस्टेंट हूँ, मुझे पता है, बट मेरे फाइनल एग्जाम चल रहे हैं एंड जैसे ही ये सब खत्म होता है मैं सब कुछ रैप करके वीडियोस बनाने लग जाऊंगा। मैंने बहुत तगड़े वीडियो आइडियाज प्लान कर रखे हैं। बाकी इस वीडियो को यहीं पर रैप अप करते हैं एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दो ना। मैं मिलूंगा तुम सबसे अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।